तो बावलो, एक महीने से चल रहा वेब शो penguin का दी एंड हो चुका है and every time I used to say कि साला HBO हमें कभी भी डिसअपॉइंट नहीं करता। और यस, भले पूरे penguin शो में कुछ भी उलझुल दिखाया, लेकिन एंडिंग सॉलिड थी बाबा। सारा हिसाब किताब बराबर कर दिया लास्ट के एपिसोड में। लेकिन हाँ, आप लोगों की शिकायत रही होगी कि इस पूरे वेब शो के दौरान बहुत स्लो रहा है और बैटमैन को तो दिखाई नहीं रहे। बीच बीच में बहुत कमेंट भी आते थे कि बैटमैन कब आएगा इसमें, बैटमैन कहाँ है। तो बाबा अभी सब बात करने वाले हैं। लास्ट के दो एपिसोड 7th and 8th पर मैं individually review and explanation video नहीं ला पाया, क्योंकि सही बताऊं ऑनेस्टली एक बार के लिए इसने भी मुझे बोर कर दिया था। लेकिन बाबा एंडिंग इतनी प्यारी करी गई है कि आपको डेफिनेटली मजा आएगा और मेरी सारी शिकायतें भी दूर कर दी इस शो ने। तो अभी फुल रिव्यू करते हैं ऑल 8 एपिसोड्स का कि आखिर तुम्हें इस वेब शो में क्या क्या मिल सकता है जो इस वेब शो को देखने का प्लान कर रहा होगा। तो बस थोड़ा सा धैर्य, 2 मिनट का समय देना और आपको पता चल जाएगा कि इसमें क्या आपको मिल सकता है और उस पर आपको समय अपना खर्च करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। शुरू करने से पहले ही बता दूं, ये शो हर किसी के लिए नहीं है बाबा, क्योंकि शो के मेकर आपके पेशेंस की पूरी पूरी परीक्षा लेंगे लास्ट तक। जिन लोगों को ढीली स्क्रीन प्ले नहीं पसंद बाबा, आप लोग इस वेब शो से दूर ही रहना, क्योंकि पूरे शो में बहुत स्लो स्क्रीन प्ले है जो कई बार आपको बोर करके भी जाएगा। लेकिन टाइम टू टाइम जो ट्विस्ट मिलेंगे मेकर की तरफ से बाबा, वो मजेदार भी रहेंगे। तो penguin शो है 2022 में आई बैटमैन मूवी का सिक्वल, जहां आपने एक कैरेक्टर देखा होगा ऑसवाल्ड कोबलबॉट ऑज उर्फ penguin, जिसमें penguin की पूरी कहानी दिखा रखी है। गौतम सिटी का न्यू किंगपिन कैसे बनेगा, उसकी जर्नी क्राइम की दुनिया में कैसे हाजिरी देगी, एक क्रूअल सैवेज विलेन होने के बाद भी मेकर इसे हीरो की तरह रिप्रेजेंट करेंगे। The side character जो वाकई में अच्छे होंगे उनको मेकर एक विलेन का एंगल डिलीवर करेगा, जो अपने penguin के रास्ते में आने की कोशिश करेंगे और मारे जाएंगे। तो सीधी सी बात है, penguin का ओरिजिन कैसे हुआ, penguin इतना घातक, सैवेज और ब्रूटल क्रूअल कैसे बना, ये सब चीज आपको इस शो में देखने को मिलेगी। दरअसल बेस्ट सर्वाइवल थ्रिल शो है जो एक पर्टिकुलर बंदे की सर्वाइवल टेक्निक को एड्रेस करता है कि जब उसे सर्वाइव करना हो तो उससे जो बन पड़ेगा वो सब कुछ करेगा, फिर धर्म क्या अधर्म क्या, जो रास्ता दिखेगा उसे अपनाएगा, भले वो क्राइम हो, इनजस्टिस हो, कुछ भी हो। एक ऐसा क्राइम का बेताज बादशाह जिसने बचपन में यानी 12 साल की उम्र में ही अपने दोनों भाइयों को बुरी तरह तड़पा के मारा। एक ऐसा सेल्फिश एंड डिस्गस्टिंग पर्सन जो जिनको इस्तेमाल करता है उन्हीं को धोखा देता है। एक ऐसा एहसान फरामोश जिसे अपने सर्वाइवल के लिए उसकी ही जान क्यों ना लेनी पड़े, जो हर वक्त उसके साथ खड़ा होगा, उसकी मदद करता होगा, लेकिन इस बंदे के लिए उसकी जान लेना बस कुछ मिनटों का काम होता था। तो यह है अपना penguin बाबा, क्राइम की दुनिया का बेताज बादशाह। ये शो आपको इमोशंस में बहुत ड्राइव करेगा, फैमिली की वैल्यूज में बहुत ड्राइव करेगा। सडनली आपके फेवरेट कैरेक्टर के लिए नफरत प्रोवाइड करेगा तो सडनली उसी फेवरेट कैरेक्टर के लिए मर्सी एंड सिंपैथी भी प्रोवाइड करेगा। लेकिन हाँ, family values, family emotions, family relations, in angles पर बहुत अच्छा क्लोजली एड्रेस करा है इस शो ने।
बाकी ब्रीफली बात कर लेते हैं कि आपको स्टोरी क्या मिलेगी। तो बाबा अपना penguin जो फैल्कॉन्स के अंडर में काम करता है और बैटमैन मूवी में हमने देखा था कारमाइन फैल्कॉन मर चुका है एट the end, then उसका बेटा अल्बर्टो फैल्कॉन को गॉथम सिटी संभालने की जिम्मेदारी आ जाती है, जहां गलती से अपना penguin अल्बर्टो फैल्कॉन को मार देता है और यहां से penguin की धज्जियां उड़नी शुरू हो जाती है। उसके बाद वो खुद को बचाने के लिए हर वो चाल चलेगा जो वो चल सकता है खुद को सर्वाइव करने के लिए। मैरोनीज जो फैल्कॉन्स के पावरफुल दुश्मन हैं उनसे हाथ मिलाता है, लेकिन फिर इन्हीं को धोखा देता है और यहाँ फैल्कॉन के साथ साथ मैरिनीज को भी दुश्मन बना देता था। इसी बीच सोफिया फैल्कॉन उर्फ the hangman जो पिछले 10 साल से जेल में थी और उस जेल में जाने का कारण भी penguin का ही था, यानी उसका हाथ था इसकी जेल में जाने के लिए, जो आगे जाके वो बदला लेगी। तो वो भी बाहर आते ही और पेल कर बैंड बजाती है पूरे शो में penguin की, क्योंकि भाई उसे अपने भाई से बहुत प्यार था अल्बर्टो फैल्कॉन से, और अल्बर्टो फैल्कॉन को अपना penguin मारता है तो भाई penguin की तो धज्जियां वो उड़ाएगी उड़ाएगी। कौन? सोफिया फैल्कॉन। penguin फिर अपनी टीम तैयार करता है लोकल गैंगस्टर को मिलाकर जो मैरोनीज और फैल्कॉन्स के आगे खड़े हो सकें, और ये सर्वाइवल पूरे शो में यही देखने को मिलता है, गैंग वॉर वगैरह वगैरह, पॉलिटिक्स, डिप्लोमेसी, मतलब जो बन पड़ेगा वो सब करेंगे। लेकिन बाबा अपना penguin इतना भी बुरा नहीं है। penguin अपनी मॉम को बहुत प्यार करता है, जिनका प्यार पाने के लिए इसने बचपन में अपने दोनों भाइयों तक को मार दिया ताकि वो प्यार बट ना सके। तो ये नेगेटिविटी एंड क्रुएलिटी इस कैरेक्टर की आपको इंप्रेस करके भी जाएगी एक बार के लिए। इसी के साथ एक ऐसा लॉयल सर्वेंट मिलता है अपने penguin को जिसका नाम विक्टर है, जो हर सिचुएशन में penguin के साथ खड़ा रहता है, उसकी मदद करता है, उसकी मॉम का भी ख्याल रखता है। लेकिन इन रिटर्न penguin ने क्या दिया उसे? मौत का तोहफा। भाई most amazing and most unexpected moment था ये। मतलब मेकर की राइटिंग इस शो के लिए बिल्कुल अतरंगी रही है और जबरदस्त भी रही है। बाकी हाँ, एट the end अपना penguin सभी दुश्मनों को खत्म करके उस गद्दी पर आ गया जो शायद कभी आना नहीं चाहता था, गॉथम सिटी संभालने की गद्दी, यानी गॉथम का बेताज बादशाह। वो तो सर्वाइव करते करते यहां तक पहुंच गया, पता नहीं कैसे। लास्ट में उसे वो गद्दी भी मिल गई जिसका प्रॉमिस उसने कभी अपनी मॉम से किया था एक बार, लेकिन एक दिन ये सब कुछ मिल जाएगा उसने ये उम्मीद भी नहीं करी थी। लेकिन इसी के साथ साथ गॉथम में क्राइम का लेवल भी चरम सुख की सीमा को चूमने लगा था। और बाबा जब जब गॉथम सिटी में क्राइम बढ़ेगा कौन आएगा? एवरीवन नोज, अपना ब्रूस वेन उर्फ the Batman. And the Batman light focus करती है बादलों में बैट का सिग्नेचर बनाते हुए, एंड the end हो जाता है यहाँ penguin शो का। तो बाबा एंडिंग सॉलिड थी जो बहुत से सवाल छोड़कर चली जाती है, जिसकी बात आगे किसी नेक्स्ट वीडियो में हम कर लेंगे अगर इस वीडियो में बहुत अच्छे रेस्पॉन्स हमें मिल गए तब। लेकिन इसके बाद एक ठोस सवाल ये आता है कि बैटमैन 2 मूवी में क्या penguin के बाद की कहानी फॉरवर्ड होगी? तो बाबा कहीं से उड़ता उड़ता सुनने में आया था कि यस, ये सब कनेक्टेड रहेगा, क्योंकि penguin एकमात्र पावरफुल विलेन गॉथम सिटी में बन चुका है और बच चुका है। वो कितना शातिर और खूंखार है वो हम सब जानते ही हैं, जिसने भी इस शो को देख लिया है।
तो इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए बैटमैन को भी आना ही पड़ेगा ना बाबा। तो इन फ्यूचर बैटमैन 2 की कहानी आपको समझना है तो penguin को भी आपको देखना पड़ेगा। बाकी आपको एंडिंग एक्सप्लेनेशन वीडियो और फ्यूचर स्टोरी प्रिडिक्शन वीडियो भी चाहिए होगी इसकी, तो जरूर बता के जाना नीचे कमेंट बॉक्स पर, और बहुत ही अच्छा रेस्पॉन्स देना, लाइक से थोड़ा नंबर बढ़ा के जाना ताकि मुझे और भी इंस्पिरेशन मिल सके। बाकी वीडियो कैसी लगी बाबा नीचे कमेंट से जरूर बता के जाना। यहाँ तक पहुँच गए तो इसका मतलब वीडियो पसंद आई है, पसंद आई तो लाइक कर दीजिए, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए and help me to reach 10,000 subscriber end of this year. जय हिंद।